नमाशकार दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं भरवा हरी मिर्च का आचार तो इस आचार को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आपर हरी मिर्च ले लिया है वेट में आदा किलो है और इसको जो हरी मिर्च के डंठल होते हैं उपर वाला वो हम निकाल लेते हैं तो बहुत ही इजी तरीके से निकल जाते हैं डंठल तो ये सभी मिर्च के डंठल निकल गए हैं उसके बाद एक चाकू लिजिए और 20 से ऐसे ही चीरा लगा दीजिए ये दिखे बहुत ही इजी है चीरा लगाने में दोस्तो इस तरह हमें सारी मिर्च के चीरा लगा लेना है जो हम चिला लगा रहेना उसके अंदर भरेगा मसाला तो अब हम चलेंगे मसाला बनाने के लिए तो प्लीज दोस्तो ध्यान पूर्वक आप देखिए तो मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढाई ले लिया है एक चमच जीरा एड़ करेंगे और इसके बाद हम इसके बाद एक चमच में लिये हैं और दो चमच यहां पर पर साबुत भनियां इसके बाद हम एक चमच यहां पर आजवाईन लेंगे और इन सभी हो हम पहले हम अच्छे तरह से लगभग दो मिर्ट तक हम ऐसे ही मिक्स करेंगे लो फेम में तो जब अच्छे तरह से महक आने लगे ना तब हम यहाँ पर एड करेंगे 12-15 लाल मिर्च एड कर देंगे और इनको बहुत ही अच्छे तरह से हमें मिक्स करना है लगभग दो मिर्ट तक तो दो मिट के बाद अब हम इनको बहुत ही अच्छे से ठंडा करना है जब यह अच्छे तरह से ठंडा हो जाए ना तब हमें क्या करना है इनको ग्रैंड कर लेना है तो बड़ी हा तरह से ग्रैंड करेंगे दोस्तो और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने यहा जाले को मैं यहाँ पर एक प्लेट में निकाल लेता हूँ, तो प्लेट में यहाँ पर निकल गया है मसाला और इस मसाले मैं यहाँ पर एड़ करंगा, एक चमच लसुन अदरख का पेस्ट。 पेस्ट एट करने के बाद अब हम यहाँ पर एक चमच हल्दी पाउडर एट करेंगे इसके बाद मैं यहाँ पर खटा सा फ्लेवर के लिए यहाँ पर एक चमच आमचू पाउडर एट करूँगा और एक चमच मैं यहाँ पर नमक एट करूँगा अब इन सभी मसालों को बढ़िया से मिक्स करूँगा हाथों से ताकि ये अच्छे तरह से मिक्स हो जाए जब ये अच्छे तरह से मिक्स हो जाए ना उसके बाद हम आपर दो चमच सरसो का तेल एट करेंगे तो प्लीज दोस्तो आप सरसो का तेल से ही इसको बड़िया तरफ से मिक्स करेंगे बहुती बड़िया खुजबु आ रही है दोस्तों मसालों से तो यहाँ पर हमारे मसाले एकदम से रेडी हो गए हैं और अब हम क्या करेंगे? यहां पर लेंगे हरी मिर्च जो हम चिरला कर रखे थे तो इस तरह फैला दीजिए हरी मिर्च को और मसाला ऐसे भर दीजिए बहुत ही अच्छे से भरिये दोस्तो तभी बहुत ही अच्छे भरवा हरी मिर्च बनेगी तो फटाफट हम यहाँ पर मिर्च में मसाला भल लेते हैं और उसके बाद जब थोड़ा सा हमारा मसाला बचे ना वो हम उसको रखेंगे साइड में तो मैं आपको दिखाएता हूँ कि हमारा मसाला इतना बचा हुआ है तो इसको हम क्या करेंगे बाद में इस्तमाल कर लेंगे और अब हम जो बनाए है ना भरवा मिर्च उसको हम अच्छे से पकाएंगे तो कड़ाई ले लिजे और उसमें हम यहाँ पर हरी मिर्च एड़ कर देंगे मतलब भरवा हरी मिर्च एड़ कर देंगे add करने के बाद अब side side आपको तीन चमच सरसो का तेल add करना है तो बढ़िया तरह से हम यहां पाद सरसो का तेल add कर देंगे और उसके बाद कैफ लगा देना है पांच मुट के लिए ताकि बढ़िया तरह से मिर्ची soft हो जाए और बीच मिर्ची में आप चेक भी कर लिजिएगा तो यहां पांच मुट के बाद दीखिए बढ़िया तरह से color change हो गया है mix कर देंगे बढ़िया तरह से mix करेंगे दीखिए कड़ाई से थोड़ा सा लगने लगा था और उसके बाद जो मसाला बचतना अब हम यहां पर add कर देंगे तो बढ़िया तरह से mix कर देंगे उसके बाद हम यहां पर आधा चमच और नमक add करेंगे नमक add करने से क्या है कि बढ़िया तरह से इदम balance हो जाएगा अचार में वैसे नमक बहुत ही जड़ा लगता है तभी अच्छा अचार बनता है अच्छी तरह से mix कर देंगे और mix करने के बाद 2-3 मिट तक और ढग दीजिए ताकि मसाले बढ़िया तरह से मिर्च में लग जाएं और खुज भी बहुत अच्छी लग जाए तो 2-3 मिट के बाद अब हम यहाँ पर कैफ निकालते हैं mix कर देंगे तो यह बनके हो गई है तैयार भरवा हरी मिर्च का अचार यह सालों साल तक खराब नहीं होगा दोस्तों तो इस तरह बनाएए और दाल के साथ रोटी के साथ खाएए बहुत ही बढ़िया लगी तो दोस्तों भरवा हरी मिर्च का अचार आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगे ना तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो मिलते हैं दोस्तों नेस्ट वीडियो में